आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, the question is, so यहाँ क्वेश्चन ये दिया गया diethyl ketone and dimethyl ketone can be distinguish by. So जो आपका uh, किन में से हम इसको डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको कीटोन दिया गया। सो diethyl ketone का फॉर्मूला क्या हो जाएगा आपका, C H three C H two C double bond O और C H two C H three, this is diethyl ketone. और dimethyl ketone का जो फॉर्मूला है वो आपका हो जाएगा C H three C double bond O ये सी एच थ्री, ठीक है। सो हम इन दोनों को डिस्टिंग्विश करना है, कैसे कर सकते हैं। सो, पहला रिएजेंट आपको दिया गया Tollens reagent. So Tollens reagent जो है ये केमिकल रिएजेंट है। It is use to determine the presence of aldehyde and aromatic aldehyde functional group along with the some alpha hydroxy ketone, ठीक है। सो, ये जो है ये आपका टॉलेंस रिएजेंट जो है ये आपका किस किस के लिए यूज होता है, ALDEHYDES, ठीक है। और इसमें आपका ALDEHYDES में एरोमेटिक भी है, ठीक है, एरोमेटिक प्लस एलिफेटिक दोनों ही एल्डिहाइड को हम लोग आ, आ, क्या है ये पॉजिटिव टेस्ट देता है। और साथ में जो है आपका आ, आ, इसमें कुछ अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन है, अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन, तो ये आपके फंक्शनल ग्रुप जो है ये पॉजिटिव टॉलेंस टेस्ट देते हैं। और इसमें यूज क्या होता है आपका A G N S three whole twice और ये हो जाएगा आपका प्लस, और इसका अमोनिकल जो सॉल्यूशन होता है वो हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। सो इसमें ऐसा कोई आपका ये कीटोन है, सो एल्डिहाइड है नहीं, तो ये वाला जो टे, टेस्ट है ये नहीं देंगे क्योंकि ये नेगेटिव टेस्ट देंगे, दोनों दोनों ही कीटोन है। इसी तरीके से आपका फेलिंग सॉल्यूशन है, तो फेलिंग सॉल्यूशन जो है वो आपका क्या होता है कि ये ओनली ऑन एलिफेटिक ALDEHYDES के लिए होता है, ठीक है। सो एलिफेटिक एल्डिहाइड जो है वो आपका क्या हो जाएगा, मतलब यहाँ पर हम एल्डिहाइड और कीटोन में ही बात कर रहे हैं, तो ये एलिफेटिक ALDEHYDES के लिए होता है। एरोमेटिक एल्डिहाइड ये वाला टेस्ट नहीं देते हैं, ठीक है। और इसके बाद जो है आपका सो जो एलिफेटिक एल्डिहाइड होते हैं वो इसमें क्या है पॉजिटिव टेस्ट देते हैं और ऑक्सीडाइज हो जाते हैं और आपका रेड ब्राउन पीपीटी बनता है, ठीक है। और इसमें क्या हुआ कि आपका जो KETONES होते हैं वो इसमें जो है नेगेटिव टेस्ट देते हैं, इसलिए ये भी हमारा कैंसिल हो गया क्योंकि दोनों ही कीटोन है। अब जो सिफ रिएजेंट होता है वो आपका क्या है कि ये ऑर्गेनिक CHEMISTRY में क्या टेस्ट है एक, और ये detection of many organic aldehyde के लिए यूज हो जाता है, ठीक है। सो जितने भी आपके मतलब बहुत सारे ALDEHYDES हैं उनके लिए ये यूज किया जाता है, ठीक है। सो हम लोग क्या है कि जो सिफ रिएजेंट है इसको बोला जाता है पैरा रोजानिलीन ये जो इसका para rosa aniline plus SO2 plus HCl, ये होता है आपका सिप रिएजेंट। और ये जो है it is use for the differentiate between the aldehyde and ketone, और एल्डिहाइड के लिए ये पॉजिटिव टेस्ट देता है, ठीक है। एल्डिहाइड के लिए, एल्डिहाइड के लिए क्या है, पॉजिटिव टेस्ट देता है, और कीटोन के लिए आपका नेगेटिव देता है। इसका मतलब हो गया कि ये तीनों ही रिएजेंट जो है हमारे लिए बेकार है, क्योंकि हमको कीटोन को डिस्टिंग्विश करना है। इसके बाद आता है हैलोफॉर्म टेस्ट। सो हैलोफॉर्म टेस्ट तो क्या होता है कि आ, हम लोग आ, जो आपके methyl ketone C H three C double bond O इस तरीके के ग्रुप हो या C H three C H O H वाले ग्रुप हो इस तरीके के, तो ये दोनों ही आपके हैलोफॉर्म टेस्ट देते हैं। और हैलोफॉर्म टेस्ट में होता क्या है कि अगर हम मिथाइल कीटोन लें, जैसे हमारा मिथाइल कीटोन कौन सा है, आपका डाईमिथाइल कीटोन है, ये आपका इसमें टेस्ट देगा और इसमें ये वाला टेस्ट नहीं देगा। तो हम लोग इसकी रिएक्शन लिख रहे हैं C H three C double bond O C H three. अगर हम इसकी रिएक्शन किसके साथ करा दें, I two in the presence of a base, ठीक है। So I two in the presence of a base के साथ हम रिएक्शन कराते हैं, ठीक है। तो जो बेस है हमने यहाँ क्या लिया, एन ए ओ एच, या फिर कभी आपको इस तरीके से भी लिखा आ जाए एन ए ओ आई, ठीक है। सो ऐसा भी लिखा आ जाए तो भी आपका क्या है, ये आइडोफॉर्म टेस्ट ही दे रहा है। और इसमें बनता क्या है आपका, बनेगा क्या, C H three C double bond O O minus और यहाँ एन ए प्लस, और साथ में आपका एक येलो कलर का प्रेसिपिटेट बनता है C H three sorry C H I three, ये आपका पीपीटी बनेगा, ठीक है, और येलो पीपीटी बनेगा। तो हम इसको इस तरीके से डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। और ये जो है आयोडोफॉर्म टेस्ट दे रहा है, ठीक है, dimethyl ketone, और Diethyl ketone जो है ये आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा। तो हम इन दोनों को इस तरीके से डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। तो ऑप्शन जो डी है वो हमारे लिए क्या है, सही टेस्ट है, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।